हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक और जॉब नोटिफिकेशन लेके आ गया हूँ जो कि निकली है हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में। यानी कि ये 25 अगस्त को ये एडवर्टाइजमेंट रिलीज हो चुकी थी, लेकिन वेबसाइट पर हाई कोर्ट ने इसे आज ही रिलीज़ किया है। तो आप इसमें देख पा रहे होंगे जो इसकी लास्ट डेट इन्होंने मेंशन की है वो है तीस नौ दो हज़ार तेईस, यानी तीस तीस सितंबर तक आप अपने फॉर्म फिल कर सकते हैं। और इसमें किन किन कैटेगरी की ये वैकेंसियाँ निकली है, चलिए आइए हम देखते हैं। इसमें जो फर्स्ट कैटेगरी है वो निकली है जूनियर स्किल स्टेनोग्राफर, और ये जो भी पोस्टें निकली है वो रेगुलर बेसिस निकली हैं। इसकी पांच पोस्टें हैं और पांचों की पांचों है जनरल के लिए है। और उन्होंने पे स्केल भी मेंशन किया है, अठत्तीस हज़ार पाँच सौ से लेकर एक लाख बाईस हज़ार सात सौ तक की पे मैट्रिक्स रहेगा। और इसके लिए इन्होंने कहा है कि graduation with three year experience in stenotypist और जजमेंट राइटर का आपके पास होना चाहिए। आप इसमें कंप्लीट नोटिफिकेशन दे सकते हैं कि इसके लिए क्या क्या मांगा गया है। तो जिसके पास भी ग्रेजुएशन है और तीन साल का स्टेनोग्राफर का एक्सपीरियंस है तो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। और पांचों जो पोस्ट है ये रेगुलर बेसिस है। जो नेक्स्ट पोस्ट है वो है ट्रांसलेटर, जो कि आपकी रेगुलर बेसिस है। ये भी इसकी दो पोस्टें निकली है और दोनों जनरल के लिए है। इसमें भी लगभग आपके पास ग्रेजुएशन मांगा गया है, फिफ्टी परसेंट मार्क्स इंग्लिश में मांगा गया है। और तीसरी जो है पोस्ट है वो है ट्रांसलेटर उर्दू, ये भी क्लास थ्री की है लेकिन रेगुलर बेसिस ये पोस्ट है। एक ये जनरल अनरिजर्व की है। Graduation with fifty percent marks in English and have studying study in Hindi subject in graduation level, और candidate must have studied in Urdu in matriculation आपके पास होना चाहिए। तो ये वैकेंसियाँ निकली है। और चौथी जो है ट्रांसलेटर पंजाबी का भी, पंजाबी भी मांगी गई है। इसमें एक पोस्ट वो भी जनरल की है। पे स्केल इसमें सेम रहेगा और ग्रेजुएशन होनी चाहिए और कैंडिडेट ने पंजाबी मैट्रिक क्लास में पढ़ी होनी चाहिए, तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और नेक्स्ट आप देख सकते हैं जो नेक्स्ट पोस्ट निकली है असिस्टेंट प्रोग्रामर की, ये क्लास थ्री की है, ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस रहेगी और इसकी एक पोस्ट है, ये एससी के लिए रिजर्व है। और आप देख सकते हैं कि अठत्तीस हज़ार पाँच सौ से एक लाख बाईस हज़ार सात सौ तक इसका पे मैट्रिक्स है। इसके लिए इन्होंने B E B tech in computer और I T equivalent technical education at least second division मांगी है। और अगर किसी के पास B A B com in first division graduation two year experience है वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। और जो अदर पोस्ट जिसमें निकली है वो निकली है क्लर्क, जिसमें सबसे ज़्यादा पोस्ट है आपकी क्लर्क में आपके पास पंद्रह वैकेंसियाँ है, जिसमें ये क्लर्क की जो पोस्ट है क्लर्क कम प्रूफ रीडर है ये ये आपके पास रेगुलर बेसिस है। इसमें जनरल की चार है और एससी की तीन है, एसटी की तीन है, ईडब्ल्यूएस की दो है और पीएच की दो है। और इसमें पे स्केल आप देख सकते हैं कि बीस हज़ार दो सौ से चौंसठ हज़ार तक इसमें रहेगा। और क्लर्क के लिए आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए और कैंडिडेट आपको इंग्लिश में तीस परसेंट जो थर्टी वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए। और ये आप देख सकते हैं। और जो अगली पोस्ट निकली है वो निकली है ड्राइवर की। इसमें ड्राइवर के छः पद निकले हैं और ये भी रेगुलर बेसिस रहेंगे। एक जनरल की, एक एससी की, एक एसटी की और तीन ईडब्ल्यूएस की रहेगी। और इसमें इक्कीस हज़ार तीन सौ से सड़सठ सतासठ हज़ार आठ सौ रुपये तक पे मैट्रिक्स रहेगा। और जो क्वालिफिकेशन रहेगी वो matric and shall possess valid driving licence होना चाहिए आपके पास। और recruitment on the basis of exam के बेस पर इसका रिक्रूटमेंट होगी। और जो नेक्स्ट पोस्ट है वो है सफाई कर्मचारी, ये भी रेगुलर बेसिस रहेंगी। ये चार पोस्टें निकली है, अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक इसका पे बैंड रहेगा। सफाई कर्मचारी के लिए मैट्रिक आपके पास होनी चाहिए। और इंटरव्यू जो भी इन्होंने 2015 के रूल इन्होंने मेंशन किया है उसी बेस पे इस इसका सिलेक्शन होगा। और जो माली है वो रेगुलर बेसिस रहेंगे। और इन्होंने मैट्रिकुलेशन भी डिप्लोमा इन गार्डनिंग, यानी कि माली के लिए आपके पास मैट्रिक और साथ में डिप्लोमा होना चाहिए गार्डनिंग गार्डनिंग में और हॉर्टिकल्चर में, वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। और मिनिमम तीन साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, तो वो लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप इसमें देख पा देख सकते हैं कि ये डिफरेंट डिफरेंट पोस्टें आज एडवर्टाइज हुई है एच पी हाई कोर्ट के वेबसाइट पर। तो आप इनके लिए लगभग एक या दो दिन में इसका जो लिंक एक्टिवेट हो जाएगा तो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं कि इसमें क्लर्क की सबसे ज़्यादा वैकेंसियाँ है और ट्रांसलेटर की और स्टेनोग्राफर के लिए आप अप्लाई कर सकते हो और असिस्टेंट प्रोग्रामर के लिए, और जिनकी अभी टेंथ या ट्वेल्थ है तो वो सफाई कर्मचारी और माली के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। और ड्राइवर की भी इसमें निकली है, जिनके पास मैट्रिक लाइसेंस है और ड्राइविंग का वैलिड लाइसेंस है तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये न्यूज़ मैं आज आपके लिए लेके आ गया था। अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हो। और इसी प्रकार की फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल से और फेसबुक पेज से भी जुड़ सकते हो। धन्यवाद।